हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को उठा करके देखें तो वैश्विक इतिहास में हमें दिखाई देता है कि जो दो विश्व युद्ध हुए हैं, दो विश्व युद्धों के बाद से दुनिया का नक्शा काफी हद तक बदल गया है। न केवल नक्शा बदला है बल्कि देशों के बीच के जो संबंध हैं, संबंधों के अलावा जो गुट हैं उनमें भी ठीक-ठाक परिवर्तन आया है। आजादी के बाद के भारत में अगर हम समझें तो हमें दिखाई देता है कि सोवियत संघ की भूमिका भारत के अंतर्गत जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है या फिर तकनीकी उन्नयन है उसमें बहुत ज्यादा दिखाई देती है। लेकिन अगर कोई ये सवाल पूछे कि क्या अमेरिका की भी भूमिका भारत की स्वतंत्रता के बाद किसी क्षेत्र में रही है, तो हमें से अधिकांश लोगों को इसका उत्तर नहीं पता, या फिर अधिकांश को पता भी है तो बहुत बेहतर तरीके से नहीं पता, या उन क्षेत्रों की पहचान करना हमारे लिए आज के समय मुश्किल हो जाता है जहां पर हम भारत की आजादी के बाद के समय में अमेरिका की भूमिका को रेखांकित कर सकते हैं। आज के डिस्कशन में हम एक ऐसी ही बात पर चर्चा करेंगे जहां पर अमेरिका की भूमिका हमें हरित क्रांति वाले क्षेत्र में दिखाई देती है कि जहां एक ओर सोवियत यूनियन भारत की सहायता कर रहा था, वहीं दूसरी ओर अमेरिका भी शुरुआती समय में 1950 के आसपास भारत की मदद कर रहा था। 50 से 60 के बीच में किस तरह से की उन, उन बातों को जानते हैं। क्या भारत की हरित क्रांति में अमेरिका की भूमिका थी? ये एक सवाल हो सकता है, ये एक प्रश्न हो सकता है जिसका उत्तर आपको इस टॉपिक में मिल जाएगा। The lessons of Indo US cooperation in agriculture, तो कृषि के संदर्भ में भारत में जो कृषि का हमें विकास दिखता है और हरित क्रांति जो दिखाई देती है उसमें किस तरह से USA ने भूमिका निभाई है, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो चर्चा में क्यों है, इसके अलावा शुरुआत में ये समझ लेंगे कि सोवियत यूनियन की भूमिका हमें किन किन क्षेत्रों में दिखती है, फिर हमें समझ में आएगा कि यूएस की भूमिका का क्या महत्व था, इन्होंने कौन कौन से प्रमुख कार्य किए, हरित क्रांति में किस तरह से इनका सहयोग रहा, बीजों के विकास में कैसे इनकी तकनीक का हमने इस्तेमाल किया या इनके द्वारा की गई रिसर्चेस का इस्तेमाल किया, ये बीज भारत में कैसे पहुंचे, इसके अलावा अमेरिका ने भारत की मदद क्यों की, ये भी एक बड़ा सवाल होगा। और उसके बाद से वैश्विक परिदृश्य किस तरह से बदलता गया और आज तक हम पहुंचे। और एक सवाल जो कि आपसे मेंस में लिखने की डिमांड करेगा, तो आपको मेंस का उत्तर लिखना है, चूंकि मेंस के उत्तर अपने आप में जटिल हो सकते हैं, खासतौर से जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत जो प्रश्न पूछे जाएंगे। तो जीएस पेपर एक, दो और तीन से भी जोड़ करके देख सकते हैं, विश्व का इतिहास, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, साथ ही हरित क्रांति, तकनीकी विकास और एक टॉपिक और जुड़ जाएगा।
आर्थिक विकास। हालाँकि जीएस पेपर टू में भूख से संबंधित विषय भी आ जाते हैं। तो सोवियत यूनियन की भूमिका से हम शुरुआत करते हैं कि कैसे सोवियत यूनियन ने हमारी मदद की थी या शुरुआती दौर में उनका साथ हमें मिला था। तो स्वतंत्र भारत के प्रारंभिक औद्योगिकरण में सोवियत संघ की भूमिका महत्वपूर्ण थी, जहाँ उन्होंने पूंजीगत उपकरणों और तकनीक को हमें दिया था। शुरुआत में हम इंडस्ट्रीज़ को कैसे लगाते, किस तरह से हम तकनीक का इस्तेमाल करते, किस तरह से बिजली का उत्पादन करते, तो बहुत सारी चीज़ें थी जो हमें वहाँ से मिली थी। इसके तहत भिलाई और बोकारो स्टील प्लांट लगाया गया, बरौनी और कोयली रिफाइनरी में उनकी भूमिका रही। Bharat heavy electricals, heavy engineering corporation में, mining and allied machinery corporation में, इसके अलावा Neyveli thermal power station, Indian drugs and pharmaceutical, यानी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जो शुरुआती उद्योगों के रूप में जब भारत में विकसित किए जा रहे थे, वहाँ पर सोवियत संघ की महत्वपूर्ण भूमिका रही है और उनकी मदद से ही फिर हमने इंडस्ट्री को आगे बढ़ाया है। लेकिन क्या शुरुआत में केवल सोवियत संघ ही था? तो सोवियत संघ में आज के समय हमें जैसा दिखता है, हमें बेसिकली इस क्षेत्र में रूस दिखाई देता है या रशिया कहें तो सोवियत संघ का जो उत्तराधिकारी है वो रूस रहा है। बहुत सारी जो शक्तियाँ थी वो रूस में हस्तांतरित कर दी गई, लेकिन उस समय लगभग पंद्रह देशों को मिलाकर के एक संघ बना था जो सोवियत संघ के रूप में जाना जाता था। अब आते हैं USA के अंतर्गत क्या-क्या भूमिका रही यूएस की और इसका क्या महत्व था। तो 1950 और 1960 के दशक के दौरान, यानी 1947 में जब भारत को आजादी मिलती है उसके कुछ समय बाद USA और रॉकफेलर और फोर्ड फाउंडेशन ने भारत के कृषि कृषि विभाग में भूमिका निभाई, जिसके बारे में व्यापक जानकारी हमें नहीं मिलती आमतौर पर। तो इस भागीदारी का एक संक्षिप्त इतिहास रहा है जिसको अभी हम आगे देखते हैं। इसके अंतर्गत कई सारे कृषि विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई और हरित क्रांति के अंतर्गत जो बीज है, बीजों का हस्तांतरण किया गया। तो दोनों देशों के बीच में वैश्विक रणनीतिक साझेदारी हमें आज के समय में भी दिखाई देती है, जहाँ पर एक तरफ भारत रूस का भी सहयोगी है, दूसरी ओर और अमेरिका के साथ भी कई सारे अलायंस में शामिल है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अमेरिका की आगामी यात्रा के संदर्भ में इसकी उपयोगिता बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर आपसे एक ऐसा प्रश्न भी पूछ लिया जाए कि जहाँ हमने एक और रूस से मदद ली है इतिहास में, वहीं अमेरिका से कहाँ मदद ली है, क्या कहीं ली है, तो कौन से क्षेत्र या कौन से संदर्भ आपको याद है, तो आप वहाँ पर लिख पाएँगे इस उत्तर को। तो प्रमुख कार्यों में हम देखते हैं, पहले तो पहला कृषि विश्वविद्यालय जो स्थापित किया गया था यूएस के लोगों की मदद से या यूएस की रिसर्च की मदद से। तो 1950 में मेजर एच एस संधू थे जिन्होंने उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र के सुधार का नेतृत्व किया था। तो राज्य के मुख्य सचिव एन ए एन झा का भी यहाँ पर नाम आता है, जिन्होंने अमेरिका का दौरा किया और वहाँ भू अनुदान विश्वविद्यालयों को देखा और इसकी तर्ज पर भारत में भी विश्वविद्यालयों को शुरू किया। तो भारत में कृषि और पशु चिकित्सा महाविश्व महाविद्यालयों के विपरीत था जो केवल स्नातक तक पढ़ाते थे। यानी कि बात हो रही है।
भू अनुदान विश्वविद्यालयों की। भारत में उस समय जो विश्वविद्यालय मौजूद थे, वो केवल स्नातक और ग्रेजुएट लोगों को बना करके छोड़ देते थे। रिसर्च के लिए अलग फ़ील्ड थी और बाकी चीज़ों के लिए अलग। तो इन्होंने एक आइडिया दिया, जिस आइडिया के आधार पर फिर एक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। तो अनुसंधान और विस्तार काफ़ी हद तक राज्य के कृषि विभागों द्वारा किया जाता था उस समय में। जो विश्वविद्यालयों की भूमिका है वो उसमें बहुत ज़्यादा नहीं थी। उस समय मुख्यमंत्री थे गोविंद गोविंद बल्लभ पंत। तो उनसे सिफारिश की गई, उनसे कहा गया कि अमेरिकी भूमि अनुदान मॉडल कृषि विश्वविद्यालयों की तर्ज पर हमें भी अपने यहाँ पर शिक्षा को और अनुसंधान को सुधारना होगा। तो इसके तहत शिक्षण, अनुसंधान और विस्तार का एकीकरण करना होगा, ना कि इन चीज़ों को हमें अलग अलग करके देखना होगा। तो शुरुआत में इसका उद्देश्य था कि सीखने पर फोकस किया जाए, पर्पसफुल रहे, ये इनका उद्देश्य और ज़्यादा निखर करके सामने आए और समस्या समाधान और रिसर्च और किसानों को ज्ञान प्रसार के लिए हम अधिक अनुकूल वातावरण बना सकें ताकि हमने जो सॉल्यूशंस निकाले हैं वो एटलीस्ट किसानों तक पहुंचाए जाएँ, क्योंकि अंततः जो कृषि के तहत उत्पादन है वो किसानों की मदद से ही किया जाना है। तो अगर किसान उस समय इस बात को समझ पाएँगे, उनके पास अच्छी बीज, अच्छी सुविधाएँ और अच्छी तकनीक होगी तो अपने आप भारत में जो उत्पादन है वो बढ़ सकता है। तो रुद्रपुर में एक कृषि विश्वविद्यालय के लिए केंद्र को औपचारिक प्रस्ताव 1956 के आसपास भेजा जाता है और दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन में यूपी कृषि विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया जाता है। इसमें यूपी कृषि विश्वविद्यालय का उद्घाटन 17 नवंबर 1960 को तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू करते हैं और बाद में इसका नाम बदल करके जीबी पंत कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कर दिया जाता है। तो ये हुई यूनिवर्सिटी की बात। सेकंड जो आपको दिखाई देगा इसमें वो है हरित क्रांति वाला चैप्टर। तो हरित क्रांति वाला जो सेक्शन है उसमें पहले आप ये समझ लें कि कैसे इस क्रांति को किया गया। तो बेसिकली पारंपरिक रूप से जो गेहूँ और चावल का उत्पादन किया जाता था, उस समय की जो ब्रीड थी, अगर उनको पोषण दिया जाए और उर्वरक दिए जाए तो वो बहुत लंबे हो जाते थे और उनके तने पतले रहते थे और आगे चल करके जो बालियाँ बनती थी वो फिर पौधा झुकने लग जाता था। तो ये एक समस्या थी जिससे जो पौधा था वो टूट जाता था, फ़सल नष्ट हो जाती थी। तो दाने भर जाने पे झुकता था। अब इन्होंने क्या किया, हरित क्रांति से मज़बूत तने वाली अर्धबौनी किस्मों के विकास का रास्ता खोजा कि उसका तना भी मज़बूत हो और पौधा इतना ज़्यादा ना बढ़े, बल्कि यहाँ पर ही कहीं पर भरा हुआ जो दाना है वो हमें मिल जाए और जो झुकाव है वो भी ना हो। तो ऐसा ही विकास किया गया, ऐसे पौधे विकसित किए गए, ऐसी नस्लें बनाई गई जो झुकते नहीं थे और ये उच्च उर्वरक का प्रयोग भी कर सकते थे इस समय, क्योंकि जितना ज़्यादा हम खाद और पानी डालेंगे उतना ही ज़्यादा फ़सल भारी होती जाएगी, उतना ही ज़्यादा उसमें जो पोषक तत्व है वो बनेंगे। तो इससे उत्पादन बढ़ेगा, लेकिन अगर फ़सल झुक जाएगी तो नुकसान होगा। ऐसे में जो तकनीक अपनाई गई उसके बाद से हमने कृषि में उत्पादन को बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया।
बीजों के विकास की बात करें कि जिन बीजों का हमने उपयोग किया वो आए कहाँ से थे और हम तक कैसे पहुँचे, दोनों बातें समझेंगे। तो उन्नीस सौ उनचास में जब दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ था तो अमेरिका के कब्जे वाले जापान में कुछ वैज्ञानिक अमेरिकी जीव विज्ञानी प्रयोग कर रहे थे। उसमें से एक थे एस सी सेलमैन। तो उन्होंने एक प्रायोगिक स्टेशन पर विकसित गेहूँ की किस्म की पहचान की, जिसके जीन को या उस किस्म को नॉरिन टेन नाम दिया गया। तो पौधे पारंपरिक लंबी किस्मों के साढ़े चार से पांच फीट की ऊंचाई के मुकाबले दो से ढाई फीट के आसपास तक बढ़ते थे। यानी वही समस्या जो हमने यहाँ पर शुरुआत में देखी कि हरित क्रांति में हमने किस समस्या का समाधान किया। तो इसका अगर आप बैकग्राउंड में जाकर के देखते हैं तो यहाँ पर आपको जापान में एक रिसर्च दिखाई देती है जो साढ़े चार पांच फीट के पौधे के अनुरूप वो दो से ढाई फीट का केवल एक पौधा देखते हैं, एक नस्ल को देखते हैं। तो उसे ये वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी पुलमैन में गेहूँ प्रजनक ओरविल बोगल को दे देते हैं। उसके बाद से भारत में इस तरह की रिसर्च पहुँचती है। कैसे? जब उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन के आसपास एम एस स्वामीनाथन, जो उस समय लगभग 33 वर्षीय के वैज्ञानिक रहे होंगे और नई दिल्ली में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में कार्य कर रहे थे, तो इन्होंने अमेरिकन एग्रोनॉमी जर्नल में वोगेल द्वारा नॉरेन टेन जीन पर एक पेपर को पढ़ा। मतलब उन्होंने बेसिकली ये समझा कि उस समय इस तरह के पौधों को अपनाया जा सकता था या फिर उगाया जा सकता था जिससे फसल की पैदावार को हम बढ़ा सके और फसल की न केवल पैदा, पैदावार को बढ़ा सके बल्कि उस फसल के जो नष्ट होने के कारण है वो भी कम हो जाएँ। तो इन्होंने गेंस के बीजों के लिए इनको पत्र लिखा और पत्र का जवाब ये आया कि जो बीज हैं जिनकी इन्होंने मांग की है वो असल में सर्दियों के लिए ज्यादा उपयोगी होंगे, तो भारत के लिए अनुकूल नहीं होंगे। ऐसे में ये भारत के अनुकूल एक बौने जीन वाले स्प्रिंग व्हीट्स के बारे में इनको सलाह देते हैं और ये बताते हैं कि इन्हें भारत के अनुकूल जो है इस तरह के बीजों का उपयोग करना चाहिए। तो बीज भारत में कैसे आए कि स्वामीनाथन ने अमेरिका के मैक्सिकन गेहूँ की चार किस्मों के बीजों को मंगवाया। तो आईएआरआई के परीक्षण क्षेत्रों में और शुरुआत में पंतनगर और लुधियाना में इन्हें नए कृषि विश्वविद्यालयों में बोया गया ताकि हम रिसर्च करके इस बात को समझ पाते कि कैसे ये बीज हमारे लिए कारगर हो सकते हैं। और फिर आगे चलकर जब इनकी उपयोगिता हमें समझ में आने लगी तो फिर इनको भारतीय किसानों को भी दिया जाने लगा और किसानों ने जब इनका उपयोग किया तो फसल की पैदावार अपने आप बहुत ज्यादा बढ़ने लगी और भारत एक आयातक देश से गेहूँ के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन गया। आयातक जब हम थे तो आयात किससे करते थे? यूएस से आयात करते थे, अमेरिका से। पब्लिक लॉ 480 खाद्य सहायता कार्यक्रम, इसके तहत गेहूँ हमारे पास आता था।
ठीक है, यहाँ तक हम बेसिक बातों को समझ गए कि अमेरिकी रिसर्च से हमें सहायता मिली और खास तौर से तब जबकि सोवियत संघ भी कुछ अन्य क्षेत्रों में हमारी मदद कर रहा था, तब यूएस ने भी सहायता की। एक प्रश्न ये है कि जब सोवियत संघ सहायता कर रहा था तो अमेरिका ने भारत की सहायता क्यों की? जब भारत आज़ाद हुआ, उसके पहले विश्व युद्ध खत्म हो गया था। तो विश्व युद्धों के खत्म होने के बाद जो दो धड़ों में या दो ध्रुवों में दुनिया बट गई थी, उस दौरान एक धड़ा अमेरिकी प्रतिनिधित्व के तहत था, दूसरा था सोवियत संघ के तहत। तो शीत युद्ध की परिस्थितियाँ चल रही थी। शीत युद्ध की भू राजनीति थी। उस समय जो शक्ति प्रतिद्वंद्विता थी कि कौन ज़्यादा बेहतर है, किसके पास ज़्यादा बेहतर तकनीक है, कौन दुनिया का नेतृत्व करेगा आने वाले समय में। इस दौर में एक अच्छी बात की प्रतिस्पर्धा यह भी चल रही थी कि हमें अच्छे अच्छे काम करने हैं, देशों की मदद करनी है, दुनिया को यह दिखाना है कि हमारा पलड़ा जहाँ पर एक साम्यवाद या समाजवाद की बात करें या पूंजीवाद की बात करें तो ये साबित करना था कि हमारा पलड़ा ज़्यादा बेहतर है, हमारे जो तर्क हैं, हमारे जो प्रयास हैं कहीं बेहतर है दूसरे के मुकाबले। तो इसका विस्तार दुनिया के भूख से लड़ने तक इन्होंने कर दिया और उस दौरान ज्ञान ज्ञान के क्षेत्र में, तकनीक के क्षेत्र में और पौधों की जो जेनेटिकल सामग्री थी उसको भी साझा किया गया और इसी का लाभ फिर भारत को मिलता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि शुरुआती क्षेत्र में भारत ने ना ही किसी एक देश की मदद की या फिर किसी भी धड़े में खुद को खड़े करने से बचाया था। तो वैश्विक सार्वजनिक सामान के रूप में इसको, इस व्यवस्था को लाया गया था कि सभी की मदद की जाएगी। तो उस समय अगर हम नॉन अलायंस को अपनाए हुए थे तो उस समय हमें मदद मिली। और आज के समय जो देश हैं अलग अलग स्तर पर मल्टीपल अलायंसेस के साथ हैं, यानी किसी एक ध्रुव के साथ दिखाई नहीं देना चाहते। और बहरहाल आज के समय में कोई एक ध्रुव इस तरह से बचा भी नहीं है, जहाँ हमें एक ओर अमेरिका और उसके सहयोगी दिखाई देते हैं, दूसरी ओर रूस, चीन और बाकी अन्य देश। ऐसे में किसी भी एक देश के साथ में खड़ा हो जाना अपने आप में उस देश के लिए भी हित में नहीं होगा, खासतौर से भारत जैसे विकासशील देश के लिए, क्योंकि आज भी हम कहीं ना कहीं रूस से बहुत सारी तकनीक को साझा करते हैं, बहुत सारी सामग्री है जिसका हम आयात करते हैं। इसके अलावा केवल रूस से ही नहीं, हमें यूएस के साथ भी अच्छे संबंधों को बना करके रखना है। चीन से भी हम डायरेक्टली कोई प्रतिद्वंदिता नहीं करते, क्योंकि चीन के साथ हमारा व्यापार बहुत बड़ा है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कोई ना किसी का दोस्त है, ना ही लंबे समय तक किसी का दुश्मन है। ये केवल परिस्थितियाँ हैं जिस समय जिसको जिसकी आवश्यकता पड़ जाए, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। ऐसा ही कुछ उस समय हुआ था। आते हैं प्रश्न पर। भारत की आजादी के बाद एक तरफ जहाँ सोवियत संघ ने हमें तकनीकी दक्षता प्रदान की, वहीं अमेरिकी सहयोग से हमने खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त की। अब ये एक स्टेटमेंट है जिसको आपको 250 शब्दों में लिखने का प्रयास करना है, कॉपी और पेन ले लीजिए और इसको जो भी बातें हमने यहाँ डिस्कस की है उसके आधार पर फ्रेम करने का प्रयास कीजिए। जैसे भारत की आजादी के बाद एक तरफ जहाँ सोवियत संघ ने हमें तकनीकी दक्षता प्रदान की, तो ये स्टेटमेंट है सीधे तौर पर, तो आप कह सकते हैं कि हाँ ऐसा किया था। कुछ उदाहरण दे सकते हैं कि इन इन क्षेत्रों पर हमें तकनीकी सहायता मिली, लेकिन हमने अमेरिकी सहयोग से खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त की, तो यहाँ पर आपको उन कारणों का जिक्र करना है कि किस तरह से ये सहायता हमें मिली। बाद में उन उद्देश्यों को लेकर के आएगा कि किस उद्देश्य के तहत ऐसा किया गया था। अंत में आप कंक्लूड कर सकते हैं। तो इसको लिख करके एक बार देखिएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। इसके अलावा किसी और महत्वपूर्ण विषय पर अगर आप कोई वीडियो चाहते हो वो भी लिख सकते हैं, कोई भी बात जो आपके मन में आती है। मिलते हैं अगले सेशन में, पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए, शुक्रिया।